थोड़े ही दिनों में रक्षाबंधन आने वाला है और रक्षाबंधन के त्यौहार पे हमें मिठाई तो चाहिए क्योंकि कोई भी त्यौहार मिठाई के बिना अधूरा है। तो चलिए आज घर पे ही एक मिठाई बनाते हैं जो बहुत ही ईजी है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बन जाएगी और फटाफट से बन जाएगी। तो आज हम बनाएँगे लौकी की बर्फ़ी। तो लौकी की बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले ली है एक लौकी। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की लौकी ली है और उसका वज़न तकरीबन 400 ग्राम है। तो आपको इस तरह की लौकी पसंद करनी है, एकदम पतली वाली, मोटी वाली आप लोगे तो इसके अंदर से बीज निकलेंगे। तो इस तरह की पतली वाली लौकी हम पसंद करेंगे। तो लौकी को मैंने एकदम अच्छे से छील लिया है और अब मैंने निकाल लिया है चॉपर, क्योंकि मेरे पास इस तरह का चॉपर है तो इसमें ये लौकी फटाफट से चॉप हो जाएगी। अगर आपके पास इस तरह का चॉपर नहीं है तो आप इसे ग्रेट भी कर सकते हो। तो लौकी के मैंने मीडियम साइज़ के पीसेस कर लिए हैं और आप देख सकते हो कि लौकी के अंदर बिल्कुल भी बीज नहीं है, मतलब कि एकदम छोटे छोटे हैं, बहुत बड़े नहीं हैं। और अगर आपके पास जो लौकी है उसके अंदर बीज हैं बड़े बड़े तो आप क्या करें, लौकी को बीच में से कट करके उसके जो बीज का पार्ट है वो निकाल लें और साइड्स का जो पार्ट है उसे यूज़ करें। चलिए तो अब लौकी को हम चॉप कर लेते हैं। तो इस तरह हमें इसे चॉप कर लेना है। चॉपर अगर आपके पास है तो उससे ही करें, क्योंकि इससे काम हमारा बहुत ही ईजी हो जाता है, लौकी फटाफट से चॉप हो जाती है। तो हमारा आधा टाइम तो ऐसे ही बच जाता है। तो ये देखिए इस तरह हमें इसे चॉप कर लेना है, इतना बारीक। चलिए अब लौकी को रख देते हैं साइड में। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक नॉन स्टिक पैन। अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन नहीं है तो आप कोई मोटे तले वाला बर्तन ले लीजिए। और अब पैन के अंदर डाल देंगे घी। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच जितना घी लिया है और घी अच्छे से मेल्ट हो जाए उसके बाद लौकी डाल देंगे और इसे हाई फ्लेम पे हम तीन से चार मिनट अच्छे से भून लेंगे। तीन से चार मिनट अच्छे से भूनने के बाद गैस की फ्लेम को हमें एकदम लो कर देना है और जो पैन है उसके ऊपर हम ढक्कन लगा देंगे और इसे एकदम लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट हम अच्छे से पकने देंगे। चलिए जब तक हमारी लौकी पक रही है तब तक हम एक पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं काजू। तो यहाँ पे मैंने टुकड़ा वाला काजू लिया है, अगर आप चाहो तो साबुत भी ले सकते हो, लेकिन हमें इसकी पेस्ट बनानी है तो इस तरह का टुकड़ा काजू चलेगा। तो यहाँ पे मैंने मेज़र करके वन थर्ड कप जितना काजू लिया है और वन थर्ड कप मैंने इसके अंदर डाल दिया है मिल्क पाउडर और वन थर्ड कप इसके अंदर डाल देंगे दूध। और अब ले लेंगे इलायची। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन इलायची ली है और इसे छील के इसके दाने हम डाल देंगे ये जो जार है उसके अंदर, क्योंकि इलायची भी इसके अंदर अच्छे से पीस जाएगी। तो दो इलायची हम इसके अंदर डाल देंगे दाने निकाल के। और अब इसकी हमें पेस्ट बना लेनी है। तो मेज़रमेंट काजू और जो मिल्क पाउडर है उसका थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाएगा तो चलेगा, इससे हमारी बर्फ़ी में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपके पास इस तरह के मेज़रिंग कप नहीं है तो आप कोई भी छोटी कटोरी का मेज़रमेंट ले सकते हो। चलिए अब अच्छे से मैंने इसकी पेस्ट बना ली है और अब फिर से मैंने वन थर्ड कप जितना दूध इसके अंदर ऐड कर लिया है।
और इसे फिर से मैंने पीस लिया है। यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो कि लौकी का सारा पानी उड़ चुका है। और अब ये जो पेस्ट हमने बनाई थी इसके अंदर डाल देंगे। तो सारी पेस्ट इसके अंदर डाल देंगे। थोड़ा दूध जार के अंदर डाल के मैंने फिर से ले लिया है। तो यहाँ पे तकरीबन हमें पौना कप जितना, यानी कि एक बड़ी कटोरी में थोड़ा सा कम उतना दूध लगेगा। चलिए अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसके अंदर डाल देंगे चीनी। तो चीनी यहाँ पे आप जितना मीठा खाते हो उतना ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप चीनी ली है, क्योंकि हमारे घर में थोड़ा सा मीठा ज़्यादा खाते हैं तो मैंने चीनी थोड़ी सी ज़्यादा ली है। और अब इसे हाई फ्लेम पे हम पकाएंगे। तो हाई फ्लेम पे हमें इसे दो से तीन मिनट अच्छे से पका लेना है, चला लेना है। और अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है ग्रीन फूड कलर जो एडेबल है। अगर आपके पास इस तरह का फूड कलर नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो, लेकिन मेरे पास अवेलेबल था तो मैंने दो से तीन ड्रॉप फूड कलर के डाल दिए हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा ये जो मिक्सचर है थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लगा है। मिक्सचर थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए उसके बाद इसके अंदर दो से तीन चम्मच भर के डाल देंगे घी और इसे हाई फ्लेम पे हम चलाते रहेंगे और पकाते रहेंगे जब तक ये अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। तो यहाँ पे मैंने इस मिक्सचर को पाँच मिनट कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाया है, तो ये मिक्सचर इतना गाढ़ा हो गया है। और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे हाफ कप नारियल का बूरा। गुजराती में हम इसे कोपराणु छीण बोलते हैं, तो हाफ कप इसके अंदर डाल देंगे और दो से तीन मिनट हम इसे पका लेंगे। और अब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ कर लेना है। और अब ले लेंगे इस तरह का कोई कंटेनर। अगर आपके पास इस तरह का कंटेनर नहीं है तो आप थाली भी ले सकते हो। थाली के ऊपर अच्छे से घी स्प्रेड कर लेना है और ये जो मिक्सचर हमने रेडी किया है इसके अंदर डाल देंगे। और अब स्पैचुला की हेल्प से इसे दबाते हुए इवनली हम कंटेनर के अंदर इसे फैला लेंगे। तो आपको जितनी मोटी बर्फ़ी चाहिए उतना आप छोटा बर्तन ले, अगर आपको पतली बर्फ़ी चाहिए तो आप बड़ा सा बर्तन ले। तो ये मिक्सचर है उसे मैंने फैला लिया है। और अब मैंने ले लिया है एक ड्राई फ्रूट कटर और इसके अंदर मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट कट कर लिए हैं, मतलब कि चॉप कर लिए हैं। तो मैंने यहाँ पे काजू बादाम पिस्ता लिया है। और अब ड्राई फ्रूट से बर्फ़ी को हम गार्निश कर लेंगे और स्पैचुला से इस तरह ड्राई फ्रूट को दबा लेंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। और अब यहाँ पे मेरे पास है इस तरह के कॉपर लीव्स, तो ये एडेबल है और इस तरह इसे मैंने इसके ऊपर डाल दिया है ताकि देखने में हमारी बर्फ़ी एकदम मार्केट जैसी लगे। अगर आपके पास है तो डालिए, अगर नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हो। तो बर्फ़ी हमारी एकदम रेडी है, इसे हम ठंडा होने देंगे। तो रूम टेम्परेचर पे आए तब तक हमें इसे ठंडा कर लेना है। और अब इसके हम पीसेस निकाल लेंगे। अगर आपको थोड़ी सी जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में रख के भी सेट कर सकते हो। तो चलिए इसके इवनली हम पीसेस कट कर लेते हैं। आपको अगर काजू कतली के जैसे पीसेस चाहिए तो उस तरह भी आप कट कर सकते हो या फिर इस तरह स्क्वायर पीसेस भी कट कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैंने बर्फ़ी को कट कर लिया है, तो मैं आपको एक निकाल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए बर्फ़ी हमारी एकदम रेडी है। तो इस बर्फ़ी को बनाने में मुझे तकरीबन 15 से 20 मिनट लगे हैं। फटाफट से बन भी गई है और इसके अंदर बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं। तो इस रक्षाबंधन आप बाहर से मिठाई ना लाकर घर पे ट्राई करिएगा। यकीन मानिए ये वाली बर्फ़ी आपके घर में सबको बहुत ही पसंद आएगी। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करना। तो चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।